Hello everyone, welcome back to the channel Score with Deepti. Today we will start question number two of exercise 8.2. Last session में हमने exercise 8.2 का फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट किया था। आई होप वो क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया है। तो स्टार्ट करते हैं इसी एक्सरसाइज का सेकंड क्वेश्चन। क्या कह रहा है question number two? Question number two is choose the correct option and justify your choice. हमें ऑप्शंस कुछ गिवन है, जैसे कि A part B C and D. हमें इसमें से करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है और जस्टिफाई योर चॉइस, और उसको आंसर को जस्टिफाई भी करना है। तो क्वेश्चन इसमें है two tan thirty degree upon में one plus tan square thirty degree. First हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हम इस स्टेटमेंट को सोल्व करेंगे। हम टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे और यहाँ पुट करेंगे और इसको सोल्व कर लेंगे। तो उसका जो आंसर आएगा, हम नेक्स्ट हम क्या करेंगे, इन इनकी वैल्यूज फाइंड आउट करेंगे, साइन सिक्सटी डिग्री की, कोस सिक्सटी डिग्री की। तो जो आंसर मैच करेगा वही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं इसका सॉल्यूशन। फर्स्ट हमें स्टेटमेंट गिवन है two tan thirty degree upon one plus tan square thirty degree. Tan thirty degree, ये ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल मैंने बना रखा है, एग्जाम में आपको खुद बनाना है और ये बनाना भी आना चाहिए। इसके लिए मैंने trigonometric table trick video complete बना रखी है, आप वहां से जाकर इस टेबल को क्लियर कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो टेन थर्टी डिग्री क्या वैल्यू है, टेन थर्टी डिग्री, इधर से टेन ले लेंगे और इधर से thirty, one by root three, two को एज इट इज लगा देंगे, one by root three upon में one plus tan square thirty degree, वही टेन की वैल्यू थर्टी डिग्री पर देखनी है और स्क्वायर कर देना है। नेक्स्ट इसको सोल्व करेंगे, two upon root three multiply कर दिया इनको, टू को वन से मल्टीप्लाई कर दिया, two, two upon root three, denominator में भी सोल्व कर लेंगे, one plus one upon root three, root से स्क्वायर कट हो जाएगा और ये सोल्व करके आएगा वन बाय थ्री। अब इसका एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम लेके आएगा two by root three, LCM लेके आएगा थ्री, थ्री प्लस वन, यहाँ वन लगा लेंगे हम, तो वन थ्री ज़ा थ्री वन ज़ा थ्री प्लस वन फोर, तो टू बाय रूट थ्री ये आ गया फोर और ये थ्री, तो इसको रेसिप्रोकल भी साथ के साथ कर देंगे थ्री बाय फोर।
टू टू ज़ा फोर। अब आंसर आ गया सोल्व करके three by two root three. Next हमें रूट थ्री डिनोमिनेटर में है, इसको सोल्व करना है, तो हम क्या करेंगे, रैशनलाइज कर लेंगे। Three by two root three हम क्या करेंगे, रूट थ्री से डिनोमिनेटर को और न्यूमिनेटर दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो सोल्व करके आ जाएगा थ्री रूट थ्री अपॉन में टू इंटू रूट थ्री का square equal to three root three upon में two into three, root square से कट हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स। नेक्स्ट इसमें थ्री से थ्री कट हो गया वन, तो आंसर आ गया सोल्व करके रूट थ्री बाई टू। अब रूट थ्री बाई टू हमने आंसर सोल्व किया इस गिवन क्वेश्चन का। अब हमें ऑप्शंस गिवन है sine sixty degree, cos sixty degree, tan sixty degree, sine thirty degree. Sine sixty degree की वैल्यू क्या है, यहाँ से फाइंड आउट करेंगे रूट थ्री बाई टू यहाँ पुट कर देंगे। ऐसे ही कोस सिक्सटी डिग्री, वैसे तो ये आंसर मैच हो रहा है, यही इसका करेक्ट आंसर है। तो correct answer is sine thirty sixty degree equal to sine sixty degree, option A. तो वैसे हम इसको आगे भी करके देख लेते हैं, तो करेक्ट आंसर इसमें फर्स्ट वाला है, A part, this is equal to option A, option A के इक्वल है। तो ये था हमारा first part question number second का। Now move to the second part. Next second part, one minus tan square forty five degree upon में one plus tan square forty five degree, इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। इसमें ऑप्शंस गिवन है, फर्स्ट है टेन नाइन्टी डिग्री इसका आंसर हो सकता है, one sine forty five degree and last is zero. तो फर्स्ट हम क्या करेंगे, इस गिवन स्टेटमेंट की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे और करेक्ट ऑप्शन को चूज करेंगे। तो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। स्टेटमेंट हमें गिवन है one minus tan square forty five degree upon में one plus tan square forty five degree. Value put कर देंगे one minus tan forty five degree, इधर से टेन और इधर फोर्टी फाइव डिग्री, वन, वन का स्क्वायर अपॉन में वन प्लस फोर्टी फाइव की वैल्यू वन है, टेन फोर्टी फाइव का स्क्वायर, तो one minus one, one plus one, तो जीरो अपॉन वन जीरो। तो आंसर आया सोल्व करके zero. It, it means given statement का आंसर जो है किसके इक्वल है, डी पार्ट के। तो ये था question number टू का second part. Now move to the third part. Next third part, sine two A equal to two sine A is two when A is equal to zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree. इस क्वेश्चन में हमें ये फाइंड आउट करना है कि sine two A two sine A के इक्वल कब होगा, जब ए की वैल्यू जो है जीरो डिग्री होगी, थर्टी डिग्री होगी, फोर्टी फाइव डिग्री होगी या सिक्सटी डिग्री होगी। मीन्स इनमें से किस एंगल पे साइन टू ए किसके इक्वल होगा, टू साइन ए के इक्वल होगा।
तो ए की वैल्यू पुट करते जाते हैं। तो ए की वैल्यू पुट करेंगे फर्स्ट हम ज़ीरो डिग्री। तो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन का। Sine two A equal to two sine A, value put कर देंगे। ए के प्लेस पे हम फर्स्ट ले लेते हैं ए पार्ट में zero degree, zero degree given है, zero degree equal to two sine zero degree. Sine two into zero क्या आएगा, sine two into zero zero ही होगा, mean sine zero degree equal to two sine zero degree. Value put कर देंगे। साइन ज़ीरो डिग्री की क्या वैल्यू है, तो इस ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल में हम देखें तो साइन ज़ीरो डिग्री की वैल्यू है ज़ीरो, तो यहाँ पुट कर देंगे zero equal to two into zero, zero equal to zero. It means A part इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। हम ऐसे ही इसको सेकंड पार्ट भी सोल्व करके देख सकते हैं, थर्ड पार्ट भी सोल्व करके देख सकते हैं, लेकिन फर्स्ट वाले में हमारा आंसर सोल्व हो गया है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, option A. Next fourth part, next last part of question number two, fourth part, two tan thirty degree upon one minus tan square thirty degree equal to, हमें स्टेटमेंट गिवन है और हमें फाइंड आउट करना है कि इसकी वैल्यू किसके इक्वल है। ऑप्शंस गिवन है cos sixty degree, sine sixty degree, tan sixty degree, sine thirty degree. जैसे हमने फर्स्ट पार्ट किया था वैसे ही सेम हमें फर्स्ट स्टेटमेंट को सोल्व करना है, उसका आंसर फाइंड आउट करना है। नेक्स्ट ये जो हमें ऑप्शन गिवन है इनकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, मीन्स कोस सिक्सटी डिग्री पर क्या वैल्यू है, साइन सिक्सटी डिग्री पर, टेन सिक्सटी डिग्री पर, साइन थर्टी डिग्री पर। तो करेक्ट आंसर को चूज करना है। तो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमें स्टेटमेंट गिवन है two tan thirty degree upon one minus tan square thirty degree. Value put कर देंगे टेन थर्टी डिग्री, ये ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल बना रखा है जिसमें टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू है one by root three, two upon one by root three upon में one minus tan thirty degree, वही वैल्यू है वन बाई रूट थ्री का स्क्वेयर। इसको सोल्व करेंगे तो two by root three upon में रूट स्क्वेयर से कट हो जाएगा one minus one by three. इसको सोल्व कर लेते हैं, two by root three upon में एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम लेंगे तो क्या एलसीएम आएगा डिनोमिनेटर में three, three minus one, one से वन को थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री, थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे three, three minus one two, तो सोल्व करके आ गया टू बाई थ्री। अब इसका रेसिप्रोकल ले लेंगे, two by root three multiply three by two, इसको हमने ऑपोजिट कर दिया, थ्री को हम ऊपर ले गए, टू को नीचे लगा रख, थ्री को हम ऊपर ले गए, टू को नीचे रख दिया, तो थ्री बाई टू हो गया, टू से टू कट हो गया, सोल्व करके आएगा three by root three. Next अब इसको रैशनलाइज करेंगे, रूट थ्री से न्यूमिनेटर को रूट थ्री से डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री रूट थ्री अपॉन में रूट थ्री का स्क्वेयर सोल्व करके आएगा थ्री रूट थ्री अपॉन में रूट स्क्वेयर से कट हो गया थ्री, थ्री से थ्री कट हो गया, तो आंसर आया सोल्व करके रूट थ्री। नेक्स्ट हमें ऑप्शन गिवन है cos sixty degree, sine sixty degree, tan sixty degree, sine thirty degree. Cos sixty degree की क्या वैल्यू है one by two, sine sixty degree की root three by two, tan sixty degree root three, sine thirty degree one by two. हमारा आंसर आया रूट थ्री, तो आंसर किसके इक्वल है ऑप्शन सी के। तो आंसर इसका क्या है टेन सिक्सटी डिग्री। तो ये आ गया गिवन स्टेटमेंट का आंसर। तो ये क्वेश्चन नंबर टू के सभी पार्ट्स कंप्लीट हो जाते हैं। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया है। तो नेक्स्ट सेशन में स्टार्ट करते हैं इसी एक्सरसाइज का नेक्स्ट क्वेश्चन। और मेरी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें।